हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पर जिसका नाम है सक्सेस डॉट कॉम। दोस्तों, सबसे पहले आपको होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो उम्मीद करते हैं आपका होली काफी बढ़िया गुजरा होगा और आज बसेहरा भी आप अच्छा से मना रहे होंगे। दोस्तों, आपके परीक्षा के हिसाब से लेकर हम लोग जो है करंट अफेयर्स और हिस्ट्री का टॉपिक नवीन राज्यों का उदय लेकर चल रहे थे। साथ ही साथ आज जो है हम लोग आपका आने वाले समय में जो एग्जामिनेशन होने वाले हैं उसको लेकर जो है हम लोग mcq सीरीज भी लेकर आ रहे हैं, जो आपके परीक्षाओं के लिए काफी फायदेमंद साबित होगा। और आज जो है हमारा पहला जो है mcq का वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है, जो आपके लिए काफी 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 यूजफुल होने वाला है दोस्तों, ठीक है। और इस बार 2023 में ये शपथ ले लीजिए कि हमको किसी भी हाल में इस बार सरकारी नौकरी ले लेना है दोस्तों। मौका भी पूरा है, ठीक है, और जमकर मेहनत करना है। और हमारा चैनल आपके इस मुहिम में एक अहम योगदान देने का प्रयास करेगा दोस्तों, ठीक है। एकदम छीन लेना है सिलेक्शन को दोस्तों। एक बशीर चंद्र सयानी की चंद पंक्तियों के साथ अपना ये टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे कि हो गई पीर पर्वत सी, इसे पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से भी गंगा निकलनी चाहिए, ये दीवार जो पर्दों की तरह सरकी है, शर्त है कि इसका बुनियाद भी हिलनी चाहिए। दोस्तों हिला दो बुनियाद और ले लो नौकरी, ले लो सिलेक्शन। चलिए शुरू करते हैं। देखिए जो है <clears throat> आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग जो है जीके जीएस बाय पुनीत सर, ठीक है, और काफी जो है इससे रिलेटेड जो प्रश्न आएँगे हम लोग इसको चर्चा करेंगे। पहला जो प्रश्न कहता है कि नीलगिरी पहाड़ी का विस्तार को उनके विस्तार के संदर्भ में बताएँ कि किस राज्य में उनका विस्तार सबसे ज्यादा है। ये बताना है आपको कि जो नीलगिरी पर्वत श्रेणी है उसका विस्तार किन राज्य में ज्यादा है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और महाराष्ट्र। बताइए। देखिए इसका जो answer होगा, इसका answer होगा आपका, इसका answer होगा तमिलनाडु। इसका answer जो होगा क्या होगा दोस्त, तो याद रखिएगा इसका answer होगा तमिलनाडु। दोस्तों आपको पता है, अगर हम लोग थोड़ा सा अगर ज्योग्राफिकल पे आए तो आपको पता है कि ये नीलगिरी पर्वत श्रेणी का विस्तार ये जो है कर्नाटक है, ये कर्नाटक, ठीक है, इसके नीचे में आओगे तो केरल और इधर से तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु। तो आपसे पूछ रहा है कि किस राज्य में इसका विस्तार सबसे ज्यादा है, तो याद रखिएगा फर्स्ट पे तमिलनाडु है, दूसरे नंबर पे केरल है, दूसरे नंबर पे केरल है, और तीसरे नंबर पे आपका क्या हो जाएगा, कर्नाटक हो जाएगा। तो आप इस चीज को याद रखिएगा कि जो नीलगिरी पर्वत श्रेणी है उसका विस्तार सबसे ज्यादा किस राज्य में है दोस्तों, तमिलनाडु में। पहला ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप लोग के लिए, और इस तरीके से प्रश्न परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। ये पहले लोग याद कर लेते थे कि नीलगिरी पर्वत श्रेणी का विस्तार तीन राज्यों में है, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक। लेकिन अब जो है क्वेश्चन का पैटर्न आपका चेंज हो गया दोस्तों, इसलिए हर एक चीजों पर बारीकी से ध्यान देना है दोस्तों, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है आपके परीक्षाओं के लिए, ठीक है।
तो ये सब करते जाना है आपको, ठीक है। अगला जो प्रश्न आपके सामने आ रहा है, याद रखिएगा कि पहला जैव, ये आप इसको जो है, इसको आप क्या करोगे, पहला जो है, पहला जो है इसको जैव कर लोगे आप। भारत का पहला जैव मंडल भारतीय क्षेत्र कौन है, इसको आप क्षेत्र कर सकते हो, ठीक है। तो याद रखिएगा भारत का पहला जैव मंडल क्षेत्र कौन है, ठीक है दोस्तों। तो याद रखिएगा इसका जो answer होगा वो होगा नीलगिरी जैव मंडल निकाय, यानी कि नीलगिरी जो है जैव मंडल निकाय जो है भारत का पहला जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है। दोस्तों टोटल भारत में याद रखिएगा, टोटल भारत में 18 जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है, इस चीज को आप याद रखिएगा, ठीक है। और आपको बता दें जो आपके परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इस चीज को आप याद रखिएगा, ठीक है। इस चीज को आपको याद रख लेना है, थोड़ा सा मैपिंग के माध्यम से आपको शॉर्टकट में हम बताने का प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। और ये देखिए याद रखिएगा यहाँ पर नंदा देवी है, नंदा देवी, और नंदा देवी किस राज्य में है दोस्तों, तो याद रखिएगा उत्तराखंड में। इसको याद रखिएगा, बहुत पूछे जाते हैं ध्यानपूर्वक, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे आ जाइए सिक्किम में, सिक्किम में है कंचनजंगा, सिक्किम में है कंचनजंगा, तो इसको भी आप याद रखिएगा। कंचनजंगा कहाँ, सिक्किम में। यहाँ याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में, याद रख लेना है दोस्त दिहांग दिबांग, एकदम ये सब भूलिएगा मत, दिहांग और दिबांग याद रखिएगा। और यहाँ पर जो है दो असम में, दो असम में है, याद रखिएगा। कौन कौन है असम में, तो याद रखिएगा डिब्रू सैखोवा, डिब्रू सैखोवा और मानस, ये दोनों असम में है, याद रखिएगा इसको दोस्त, काफी इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा एक जो है आपका मेघालय, मेघालय में कौन है, नोकरेक, नोकरेक कहां पर है, तो याद रखिएगा नोकरेक है मेघालय में। और याद रखिएगा यहाँ पर पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल में कौन है, सुंदरबन, कौन है, सुंदरबन। और याद रखना उड़ीसा में कौन है, तो सिमलीपाल। उड़ीसा में कौन सा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है दोस्तों, तो सिमलीपाल। याद रखिएगा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना साइड में है शेषाचलम, कौन है, शेषाचलम। तो ये सब काफी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा नीचे में आपको यहाँ पे तमिलनाडु सेक्टर में यहाँ पर आइएगा तो क्या होगा, मन्नार की खाड़ी, याद रखिएगा मन्नार की खाड़ी। और इधर में अंडमान निकोबार में याद रखिएगा पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर, या इसको आप इसको याद रखिएगा, इसको याद रखिएगा। देखिए इसको याद रखिएगा पोर्ट ब्लेयर। तो याद रखिएगा यहाँ पर जो है बृहत निकोबार है, इसको याद रख लेना है बृहत निकोबार, ठीक है। तो बृहत निकोबार को याद रखिएगा, यहाँ पर जो है, यहाँ पर अंडमान निकोबार में बृहत निकोबार वाला एरिया में है, इसको भी आप याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। और आपको बता दें इधर में आइएगा मध्य प्रदेश में एक यहाँ पर छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में कौन है? अचानक कमार, अचानक कमार अमरकंटक, अमरकंटक ये छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। और याद रखना मध्य प्रदेश में एक है पंचमढ़ी, पंचमढ़ी और पन्ना, ये दोनों को आप याद रखिएगा। और इधर में गुजरात में याद रखिएगा कच्छ का रन, कच्छ का रन ये भी आपका जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है दोस्तों। और याद रख लेना यहाँ पर आपका जो है इस एरिया में, तो याद रख लेना नीलगिरी तो है ही, नीलगिरी तो है ही आपका। और साथ ही साथ नीचे में केरला साइड में अगस्त मलाई, केरला साइड में कौन है? अगस्त मलाई। तो ये बिल्कुल आपके परीक्षाओं के लिए दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है। 18 जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र को आपको याद कर लेना है। कितना जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है? 18। और अगर पूछेगा कि पहला कौन है तो याद रखिएगा पहला कौन है? नीलगिरी जैव मंडल निकाय। अगर पूछेगा सबसे बड़ा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कौन है तो सबसे बड़ा में मारिएगा सुंदरवन। अगर पूछेगा कि सबसे छोटा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कौन है तो याद रखिएगा डिब्रू साइखोवा। ये कहाँ पर पड़ता है? तो याद रखना असम में पड़ता है। और ये सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। नोकरेक विशेष रूप से याद रखिएगा, नोकरेक पूछता है कि नोकरेक जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ है तो क्या मारिएगा? मेघालय। तो इस तरीके से जो है आपका इससे परीक्षाओं से रिलेटेड जो भी प्रश्न बनते हैं इसमें हमने लाने का प्रयास किया दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है, इस चीज को आप याद रखिएगा। और देखिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं, कहता है किस अधिनियम को छाता अधिनियम भी कहते हैं, अम्ब्रेला एक्ट। दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट है, किस अधिनियम को हम लोग अम्ब्रेला एक्ट कहते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है अम्ब्रेला एक्ट। दोस्तों इसका याद रखिएगा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ठीक है। तो आपको जो है यहीं पर हम बताने का प्रयास कर रहे हैं दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात कि वन संरक्षण अधिनियम कब आया दोस्तों? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आया 1972 में, याद रखिएगा। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में। सचिवालय का अभी जो 5 तारीख एग्जाम हुआ उसमें यह पूछा था कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया था, तो 1986। वन संरक्षण अधिनियम कब आया था दोस्तों? 1980। और वायु प्रदूषण रोकथाम अधिनियम, वायु, इसको आप ऐसे कर सकते हो, वायु प्रदूषण रोकथाम अधिनियम कब आया था दोस्तों? 1981, ठीक है। और इसमें आपको एक और आपको दो बता देते हैं जो परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, जल प्रदूषण रोकथाम अधिनियम, जल प्रदूषण जल प्रदूषण रोकथाम अधिनियम, जल प्रदूषण रोकथाम अधिनियम, इसको याद रखिएगा। ये कब आया? 1974। दोस्तों याद रखिएगा इसको। और आगे बता दें आपको कि जैव विविधता संरक्षण अधिनियम, जैव विविधता, जैव विविधता संरक्षण अधिनियम, ठीक है, जैव विविधता संरक्षण अधिनियम दोस्तों आया ये 1999 में, काफी इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा जैव, जैव विविधता अधिनियम, केवल जैव विविधता अधिनियम आए तो याद रखिएगा ये आया था 2002 में। याद रखिएगा दोस्तों, अभी उत्तराखंड का पेपर हुआ जेई का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जैव विविधता अधिनियम कब आया, 2002 में। सचिवालय का 5 तारीख के जो पेपर था उसमें पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के बारे में पूछा था। daroga के लिए, bpsc के लिए, चाहे किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों ये काफी काफी इंपॉर्टेंट है। और इसको प्लीज आप क्या कीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको क्या कीजिएगा, आप इसको लिख लीजिएगा, बहुत जरूरी है दोस्तों। पूरा वीडियो को देखने का प्रयास कीजिए और डिटेल को समझने का प्रयास कीजिए दोस्तों, काफी फायदेमंद होगा ये सीरीज आपके लिए दोस्तों, ठीक है। आगे जो है अगला क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। बताइए माइक कार्यक्रम का संबंध किस जीव को बचाने के संबंध में है? हानि, अच्छा यहां पर कुछ देखिए, यहां पर क्या है, ए नंबर पे हाथी, याद रखिएगा, इसके जगह पर घोड़ा है, ठीक है, और बाघ और पेंगुइन, किसको बचाने के लिए माइक कार्यक्रम लाया गया है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए इसका answer जो होगा आपका होगा हाथी, ठीक है। माइक कार्यक्रम, माइक कार्यक्रम का संबंध किस जीव को बचाने के संबंध में है दोस्तों? हाथी। अच्छा, कभी-कभी परीक्षाओं में माइक का फुल फॉर्म पूछ दिए जाते हैं, ठीक है। तो माइक को याद रखिएगा, monitoring, monitoring of illegal, illegal killing of elephant. दोस्तों ये बहुत important Question है, इसको याद रखिएगा, काफी परीक्षाओं में पूछ दिए जाते हैं। जो हाथियों का जो अवैध तरीके से जो उनका क्या किया जाता है, तस्करी किया जाता है, उनको बचाने के लिए जो अवैध तरीके से उनको मार दिया जाता है, तो याद रखिएगा तो उनके दांत उत काफी जो है आयुर्वेदिक के तौर पर या मेडिसिन के तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए तो याद रखिएगा माइक कार्यक्रम का संबंध किससे है? हाथी से। अच्छा एक चीज और याद रखिएगा दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है परीक्षाओं के लिए आपका, अगर पूछ देगा कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुआ था, प्रोजेक्ट टाइगर, तो प्रोजेक्ट इसको याद रखिएगा कि प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट टाइगर किसके बारे में आपको याद रख लेना है कि प्रोजेक्ट टाइगर का शुरुआत कब हुआ। दोस्तों याद रखिएगा प्रोजेक्ट टाइगर का शुरुआत जो हुआ था।
प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर का जो शुरुआत हुआ 1973 में हुआ, काफी इंपॉर्टेंट है, अभी पूछा भी गया है, bpsc में भी पूछा गया है और daroga में भी पूछा गया है दोस्तों। याद रखिएगा, चाहे सचिवालय का पेपर हो, सभी पेपर में काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। हाथी परियोजना, हाथी परियोजना, इसको याद रखिएगा। हाथी परियोजना कब शुरू हुआ दोस्तों? 1992 में। और याद रखिएगा गिद्ध संरक्षण परियोजना, गिद्ध संरक्षण परियोजना, इसको याद रखिएगा। गिद्ध संरक्षण जो परियोजना है दोस्तों, ये आया था 2006 में। तो इसको याद रखिएगा कि माइक कार्यक्रम किससे बचाने को लेकर है, हाथी को। याद रखिएगा, काफी Important Question है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछे गए। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। कहता है एक स्वतंत्र देश के रूप में बांग्लादेश का उदय कब हुआ? दोस्तों आपको पता है, आप बताइए। देखिए स्वतंत्र देश के रूप में बांग्लादेश का जो उदय हुआ दोस्तों वो कब हुआ? तो 1971 में हुआ दोस्तों। इसको याद रखिएगा, कब हुआ? तो 1971 में हुआ, ठीक है, याद रखिएगा। ये बहुत बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं कि एक स्वतंत्र देश के रूप में बांग्लादेश का उदय कब हुआ, तो याद रखिएगा 1971 में। बांग्लादेश को पहले हम लोग पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जानते थे, लेकिन 1971 के बाद से ये बांग्लादेश के रूप में क्या हो गया, उदय हो गया। तो ये भी आपसे परीक्षाओं में प्रश्न पूछ दिए जाते हैं, ये daroga में भी प्रश्न आया हुआ है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। कहता है कि चंपारण सत्याग्रह के दौरान किसे अंग्रेजों ने लालच देकर गांधी जी के दूध में जहर देकर मारने की कोशिश की थी? तो ये काफी इस बार bpsc में भी ये प्रश्न आया था दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। आप बताइए इसका answer क्या होगा? इसका answer होगा बतख खान। दोस्तों चंपारण में जब गांधी जी 1917 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में क्या हुआ था, 1916 में जो राजकुमार शुक्ल है उनके प्रयासों से गांधी जी चंपारण आए और और जो यहाँ के किसानों का जो तिनकठिया पद्धति पद्धति था उससे किसानों को मुक्ति दिलवाए थे दोस्तों, ठीक है। तो आपको पता है कि यहाँ पर जिस तरह गांधी जी का कदम बढ़ रहा था और किसानों के बीच में गांधी जी की लोकप्रियता बढ़ रही थी दोस्तों, तो अंग्रेज को, अंग्रेजों का काफी डर हो गया कि ये व्यक्ति आकर यहाँ पर जो है हमें परेशान करेगा। तो उन्होंने क्या किया कि बतख खान को लालच दिया कि उनके जो है दूध पहुंचाते थे अंग्रेजों को, तो उनको बोला गया बतख खान को कि आप जो है गांधी जी के <clears throat> दूध में जहर मिलाकर दे दीजिए, ठीक है। लेकिन बतख खान बेचारा उसको गांधी जी से, मतलब गांधी जी के व्यक्तित्व से वो काफी प्रभावित था और देशभक्ति की भावना उसमें उनमें आ गई और उन्होंने गांधी जी को सारा बता दिया कि भैया इस दूध को मत पीजिएगा, इस दूध में जहर है। अगर बतख खान नहीं होते तो गांधी जी, अगर बतख खान नहीं बचाता गांधी जी को, तो आप सोच सकते हैं कि गांधी जी के बिना चंपारण में किसानों का क्या हाल होता और हमें राष्ट्रपिता के रूप में महात्मा गांधी।
समझ गए बात? तो याद रखिएगा बतख खान, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। आज हम जिस राष्ट्रपिता को जानते हैं महात्मा गांधी, उनका जो है राष्ट्रपिता के रूप में उभरने में बतख खान का भी काफी महत्वपूर्ण योगदान रहा है, तो इसको आप याद रखिएगा दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे आइए, कहता है आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या होगी? कुरनूल, विशाखापट्टनम, ठीक है, तेलंगाना, याद रखिएगा इसमें क्या होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक मिस्टेक हो गया है, ये अम, ये जो होगा आपका अमरावती हो, होता है यहाँ पर, तो हो सकता है कि मिस्टेक हो गया है, कोई बात नहीं। क्या होगा इसमें बताइए आप। देखिए आंध्र प्रदेश की जो नई राजधानी होगी दोस्तों वो अमरावती होगी। कौन, सॉरी ये विशाखापट्टनम होगी। इसको जान लीजिए कि जो आंध्र प्रदेश की जो नई राजधानी होगी वह होगी विशाखापट्टनम, पहले अमरावती होने वाली थी। काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो कुरनूल है ना दोस्तों, कुरनूल ये आंध्र प्रदेश जब बना था, आंध्र प्रदेश जब बना था उन्नीस सौ तिरपन में, भाषाई आधार पर सबसे पहला राज्य कौन बना था दोस्तों? आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश बना था। और उसकी जो प्रारंभिक राजधानी थी कौन थी? कुरनूल। तो याद रखिएगा अगर वर्तमान में पूछेगा तो आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या होगी, तो विशाखापट्टनम होगी। ये आपके परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। जब पूछेगा कि एक भाषाई आधार पर पहला कौन सा राज्य का गठन हुआ, तो आंध्र प्रदेश का कब? 1953 में। उस समय उसकी राजधानी कहाँ थी? कर्नूल। आप एक बात बताओ यार कि राज्य पुनर्गठन आयोग कब बना था? राज्य पुनर्गठन आयोग, राज्य जो है पुनर्गठन आयोग कब बना था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरपन में। अच्छा, कभी-कभी पूछे, पूछे जाते हैं कि राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। तो देखो इसमें तीन सदस्य थे, तीन सदस्य थे दोस्तों। तो याद रखिएगा जो पहला थे जस्टिस फजल अली। कौन थे दोस्तों? जस्टिस फजल अली। और जो जस्टिस फजल अली थे ना, यही राज्य पुनर्गठन आयोग के क्या थे? अध्यक्ष थे। तो याद रखिएगा जो जस्टिस फजल अली थे वह क्या थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे। और जो दो सदस्य अन्य अन्य थे तो याद रखिएगा के एम पनिक्कर। ये बहुत परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, के एम पनिक्कर, के एम पनिक्कर। और याद रखिएगा और एक और थे हृदयनाथ कुंजरू। कौन थे दोस्तों? तो हृदयनाथ कुंजरू। तो इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है आपके परीक्षाओं के लिए दोस्तों। चलते हैं अगला क्वेश्चन पे। आगे कहता है कि अफगानिस्तान देश का नया नाम क्या हो गया है? याद रखिएगा अफगानिस्तान देश का नया नाम क्या हो गया है? तो याद रखिएगा, वो बताइए कौन होगा? संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अफगानिस्तान। ये इसको आप काट सकते हो, इसको आप काट सकते हो।
संयुक्त राज्य Afghanistan, Islamic Emirate of Afghanistan, संयुक्त अरब अमीरात, इनमें से कोई नहीं। बताइए। देखिए इसका जो आंसर होगा वो इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान होगा। तो ये आपके परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आगे जो है कहता है कि अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 किस देश ने जीता? किस देश ने जीता? Bharat, Nepal, Japan, England. देखिए इसका जो आंसर होगा वह क्या होगा? भारत। यानी जो है दोस्तों जो भारत है, याद रखिएगा अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने वाला पहला देश हो गया है दोस्तों। ये पहली बार ही आयोजित हुआ है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और पहली बार आयोजित आयोजित हुआ है और उसको पहली बार भारत ने जीत लिया, ये तो हमारे लिए गर्व की बात है। तो एग्जामिनर का मन इस क्वेश्चन को बनाने के लिए कर सकता है, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। और एक बात और याद रखिएगा दोस्तों कि अंडर 19 जो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ है 2023, याद रखिएगा इसको भारत ने जीता है। और याद रखिएगा इसका आयोजन कहां पर हुआ है? इसका आयोजन हुआ है याद रखिएगा दक्षिण अफ्रीका में। कहां पर आयोजन हुआ है दोस्तों? तो दक्षिण अफ्रीका में। अगर पूछेगा कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन थी, तो याद रखिएगा शेफाली वर्मा। कौन है? तो शेफाली वर्मा ये कप्तान थी। अगर आपसे पूछ देगा दोस्तों किस देश को हरा कर जीता, तो याद रखिएगा इंग्लैंड को हरा कर जीता, जीती लोग, तो याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है। अगर पूछेगा कि आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का स्थापना कब हुआ था, तो 1909 में हुआ था। इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो दुबई में है। और इसके आईसीसी के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो याद रखिएगा ग्रेग बार्कले हैं। अगर आपसे पूछ देगा कि बीसीसीआई का अध्यक्ष कौन है, तो याद रखिएगा रोजर बिनी। बहुत रिपीट मार रहा है ये क्वेश्चन, याद रखिएगा। चलिए आगे आते हैं। कहता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन है? देखिए आपके सामने ऑप्शन है गगन जोगी, राजीव कुमार, विनीत सेन और सबा करोसी। बताइए। देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा सबा करोशी। हमको इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा, सबा करोशी साहब को काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके लिए सबा करोशी साहब। देखो संयुक्त राष्ट्र संघ जो होते हैं उसमें <clears throat> संयुक्त राष्ट्र संघ के जो महासभा का जो होता है ना, प्रत्येक सत्र हर एक साल उसका जो है सत्र के अध्यक्ष होते हैं। तो सतहत्तरवें सत्र का अध्यक्ष कौन है? सबा करोशी। ये आपके परीक्षाओं के लिए दोस्तों काफी वीवीआई है, इसको याद रखिएगा। अब जैसे आपको बता दें कि जो यूएनओ है, यूएनओ मतलब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका स्थापना हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। याद रखिएगा, इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्त? तो याद रखिएगा इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है। और इसमें टोटल सदस्य कितने हैं? 193। अगर पूछेगा कि 193वां सदस्य कौन है तो याद रखिएगा दक्षिणी सूडान है, दक्षिणी सूडान है। और चूंकि संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना 24 अक्टूबर को हुआ था, इसीलिए 24 अक्टूबर को हम लोग क्या मनाते हैं? संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाते हैं। याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाते हैं। कब मनाते हैं सर? तो याद रखिएगा 24 अक्टूबर को मनाते हैं। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं आपके परीक्षाओं के लिए। अगर पूछेगा, चलिए अगला में आते हैं हम लोग। कहता है कि भारत और किस देश के बीच वायु सैन्य अभ्यास वीर गार्जियन 2023 हुआ? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बताइए नेपाल, जापान, रूस और चीन किसके किसके बीच में हुआ? तो देखिए ये हुआ जापान के साथ। देखिए दोस्तों अभी जापान के साथ अच्छे रिलेशन है भारत के, तो याद रखिएगा जापान के साथ हुआ। और जापान के साथ एक और सैन्य अभ्यास होता है धर्म गार्जियन। धर्म गार्जियन भी किसके साथ होता है? जापान के साथ। एक बार daroga में पीटी में पूछा था जिमेक्स किसके साथ होता है, तो याद रखिएगा जापान के साथ ही होता है। तो जापान के साथ याद रखना है वीर गार्जियन हुआ अभी, धर्म गार्जियन भी होता है और जिमेक्स भी होता है, तो ये भी आपके परीक्षाओं के लिए जरूर है। नेपाल के साथ कौन सा सैन्य अभ्यास होता है दोस्तों? सूर्य किरण होता है, सूर्य किरण होता है दोस्तों, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट है। और देखो दोस्तों हम लोग ने वही क्वेश्चन लाने का प्रयास किया जो आपके परीक्षा के लिए जरूरी है, ठीक है। तो अगर हमारा प्रयास ठीक लग रहा हो तो हमें भी थोड़ा लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए बीच बीच में, ताकि हमारा भी हौसला बुलंद होता रहे दोस्तों थोड़ा सा, ठीक है। देखिए अगला जो क्वेश्चन है कहता है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की महिला एकल का, महिला एकल विजेता कौन है? ईगा श्वातेक है ये, Iga Swiatek, Serena Williams, Ashleigh Barty और एरिना सेबलेंका। क्या होगा बताइए? <coughs> देखिए इसका answer होगा एरिना सेबलेंका। दोस्तों आपको पता है कि जो है पहला जो ग्रैंड स्लैम होता है वो होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। पहला जो होता है वो कौन होता है? Australian open. दूसरा क्या होता है याद रखिएगा, दूसरा होता है फ्रेंच ओपन, और जो तीसरा होता है दोस्तों विंबलडन होता है, और जो चौथा होता है यूएस ओपन होता है, ठीक है। तो अभी जो है याद रखिएगा, अभी आपको जो बता दे कि ये जो है दोस्तों कि ऑस्ट्रेलियन ओपन जो हुआ है, देखिए ऑस्ट्रेलियन ओपन पहला होता है, तो पहला में अगर महिला एकल है तो एरिना सबलेंका, और ये किस देश की है दोस्तों? बेलारूस की है। किस देश की है? बेलारूस की। दोस्तों इस बार सचिवालय में जो सेकंड सीटिंग क्वेश्चन आया उसमें पूछा था कि बेलारूस की राजधानी कहाँ है, तो मिन्स्क। देखो कभी-कभी मतलब जो ये जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन है या फ्रेंच है, विंबलडन है, यूएस ओपन है, ये काफी इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है, ग्रैंड स्लैम है। तो इसके विजेता के जो खिलाड़ी हैं, जो विजेता हैं, उनके देश संबंधित देश का नाम पूछ देता है, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो एरिना सबलेंका जीती है ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला एकल का खिताब, ये तो जरूरी है। और साथ ही साथ पुरुष में कौन जीते हैं बॉस? पुरुष एकल में, पुरुष एकल में कौन जीते हैं? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच, नोवाक, ठीक है, इसको याद रखिएगा। क्या होगा तो याद रख लेना है नोवाक, नोवाक जोकोविच, नोवाक जोकोविच। दोस्तों ये भी आपसे परीक्षा में पूछ चुका है कि नोवाक जोकोविच किस देश के रहने वाले हैं, तो याद रखिएगा सर्बिया के रहने वाले हैं। तो ये भी आपके परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अभी ये सब होने वाला होगा तो जैसे जैसे होगा हम लोग करंट अफेयर्स में कर लेंगे। सीरीज याद रखिएगा, पहला कौन होता है? ऑस्ट्रेलियन, उसके बाद फ्रेंच, उसके बाद विंबलडन और उसके बाद यूएस। शुरुआत ऑस्ट्रेलियन से, अंत यूएस, याद रखिए। आगे आते हैं हम लोग दोस्तों, कहता है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट कौन जारी करता है? दोस्तों आजकल का जो ट्रेंड है उस ट्रेंड को समझते हुए तैयारी करोगे तो आपका एग्जामिनेशन अच्छा जाएगा, इस बात का आपको हम गारंटी दे रहे हैं। और हम लोग वही क्वेश्चन लाते हैं जो आपको परीक्षाओं के लिए जरूरी होते हैं दोस्तों। ये भी क्वेश्चन अभी हाल में उत्तराखंड का एग्जाम हुआ या कोई एग्जाम हुआ, हम इस पर नजर बनाए हुए थे तो देखे कि ये रिपोर्ट के बारे में पूछे जाते हैं। daroga में भी एक क्वेश्चन आ जाते हैं, किसी भी एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से आ जाते हैं। तो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट कौन जारी करता है? विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, डब्ल्यूटीओ है विश्व व्यापार संगठन, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसमें? देखिए ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट कौन जारी करता है दोस्त? तो याद रखिएगा विश्व बैंक जारी करता है। ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके परीक्षाओं के लिए। कौन जारी करता है? तो याद रखिएगा विश्व बैंक जारी करता है। अब देखो आपको बता दें कि विश्व बैंक और कौन-कौन सा रिपोर्ट जारी करता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। पहला तो ये हो गया ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट, ठीक है। रेमिटेंस रिपोर्ट, रेमिटेंस रिपोर्ट दोस्तों, रेमिटेंस उसको कहते हैं जैसे कि मान लीजिए कि <clears throat> कोई व्यक्ति अमेरिका, फ्रांस जैसे देशों में रह रहा है भारत का, और वहां से पैसा यहाँ भेजता है, चाहे कोई भी देश के लोग जो अन्य देश में जाकर जो अपने देश में पैसा भेजता है उसको रेमिटेंस का। सर अच्छा पोस्ट की है, ठीक। तो देखिए दोस्त, यहां पर जो है आपको बता रहे हैं कि ये जो है, ये अगर पूछेगा कि रेमिटेंस रिपोर्ट कौन जारी करता है तो विश्व बैंक, वो तो ग्लोबल तो आपको पता ही हो गया। और दूसरा जो है याद रखिएगा ease of ease of living index, मतलब किस देश में रहना कितना आसान है, इसके बारे में भी रिपोर्ट कौन जारी करता है दोस्तों, विश्व बैंक ही जारी करता है। याद रखिएगा, ये सब परीक्षाओं में प्रश्न बन जाते हैं। और एक है development report, world development development report काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष भी एक रिपोर्ट जारी करता है, तो याद रखिएगा world world economic outlook outlook report, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद करके रखिएगा। अच्छा, अगर आपसे पूछ देगा कि अगर आपसे पूछ देगा कि डब्ल्यूटीओ, तो देखो अगर आपसे पूछ देगा कि डब्ल्यूटीओ का स्थापना, तो याद रखिएगा डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म होता है world trade organisation, world trade organisation, ठीक है दोस्तों। और याद रखिएगा, और इसका स्थापना हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, और इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों, तो याद रखिएगा इसका मुख्यालय है जेनेवा में। और जेनेवा कहाँ पड़ता है दोस्तों, तो स्विट्जरलैंड में पड़ता है। स्विट्जरलैंड काफी खूबसूरत जगह है, याद रखिएगा, ठीक है। ये सब काफी परीक्षाओं में। टोटल सदस्य कितने हैं, एक सौ चौसठ है। और कौन सा नवीनतम सदस्य इसमें आया, तो याद रखिएगा अफगानिस्तान इसका नवीनतम सदस्य है। कभी कभी पूछता है दोस्तों कि डब्ल्यूटीओ किसके जगह पर आया, तो डब्ल्यूटीओ गैट के जगह पर आया था। इस चीज को भी आप याद रखिएगा, daroga में ये प्रश्न पूछा हुआ है मेरे भाई, ठीक है। गैट का फुल फॉर्म होता है general general agreement general agreement on tariff and trade. नजर पूरा खोल के, दिमाग खोल के तैयारी करना है, कौन क्वेश्चन कहां से आता है, इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो GATT general agreement on tariff and trade, इसका स्थापना कब हुआ था, 1947 इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला में आते हैं, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने, याद रखिएगा यहाँ पर लाडली बहन योजना, याद रखिएगा कौन सा बहन योजना, लाडली बहन योजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले दौर के एग्जाम के लिए, याद रखिएगा। तो किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में लाडली बहन योजना शुरू की है? केरल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा। क्या होगा? तो याद रखिएगा इसका answer होगा मध्य प्रदेश। काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा दोस्तों। अच्छा, मध्य प्रदेश में कुछ टाइगर रिजर्व जो है आपके परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो याद रखिएगा कौन कौन से टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश में। तो याद रखिएगा कान्हा किसली, कान्हा किसली नेशनल पार्क मतलब राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान याद रखिएगा। दूसरा कौन है? बांधवगढ़, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी याद रखिएगा दोस्त, काफी पूछे जाते हैं। सतपुड़ा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, <clears throat> इसको भी आप याद रखिएगा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, इसको याद रखिएगा। पेंच राष्ट्रीय उद्यान, पेंच, और आपको पता है ना पेंच जो है दो राज्यों के बॉर्डर पर है, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। और कूनो नेशनल पार्क, आपको पता है ना सर, कूनो राष्ट्रीय पार्क अभी जो है पहला खेप में जो है, <clears throat> पहला खेप में हमने नामीबिया से चीता मंगवाए थे आठ, और अभी फरवरी में हमने बारह चीता साउथ अफ्रीका से मंगवाए हैं, और उसको हमने कौन सा नेशनल पार्क में रखा है, तो कूनो राष्ट्रीय पार्क में रखा है। तो इस चीज को आप याद रख लेना दोस्त। एक है वन विहार राष्ट्रीय पार्क, वन विहार राष्ट्रीय पार्क, तो आप इसको याद रखना ना भाई मेरे, राष्ट्रीय पार्क से भी daroga और में क्वेश्चन आते रहता है, किसी भी एग्जाम में आते रहता है, ध्यान देना है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग आते हैं, पद्म विभूषण पुरस्कार 2023 कितने लोगों को मरणोपरांत है ये, याद रखिएगा मरणोपरांत, ठीक है, यानी कि पद्म विभूषण पुरस्कार 2023 कितने लोगों को मरणोपरांत दिया गया। तो डायरेक्ट आप कोई चीज को नहीं पढ़ो, ठीक है, ये तो आप पता है कि टोटल छह लोग को मिला। एक बार क्वेश्चन आया, दो तीन बार परीक्षाओं में देखे, पूछ लिया कि इसमें कितने लोगों को मरणोपरांत मिला, तो भैया याद रखिएगा कौन कौन ऑप्शन है, चार दो पांच तीन, क्या होगा answer? इसका answer होगा दोस्तों थ्री, यानी तीन लोगों को मरणोपरांत दिया गया। देखिए टोटल छह लोग को दिया गया, तो याद रखिएगा पहला मुलायम सिंह यादव जी, मुलायम सिंह यादव जो यूपी के जो है ये तीन बार जो है मुख्यमंत्री रह चुके हैं।
मुलायम सिंह यादव यूपी के मुख्यमंत्री थे, ठीक है, मरणोपरांत, मरणोपरांत, ठीक है। दूसरा याद रखिएगा <clears throat> बालकृष्ण दोषी, बाल कृष्ण दोषी, ठीक है, इनको भी मरणोपरांत, ठीक है। तीसरा जो है <clears throat> दिलीप महालनोबिस, दिलीप महालनोबिस दोस्तों ये भी मरणोपरांत। तो टोटल तीन लोगों को क्या दिया गया? मरणोपरांत दिया गया, ठीक है। बाकी तीन का नाम भी आपको लिख देते हैं। चौथा नंबर पे जाकिर हुसैन जो तबला वादक थे, जाकिर हुसैन, ठीक है दोस्तों। पांचवें नंबर पे है आपका <clears throat> S M Krishna, S M Krishna, और छठे नंबर पे श्रीनिवास वर्धन, श्रीनिवास वर्धन। तो काफी इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट दोस्तों। तो टोटल छह का नाम आपके दिमाग में होना चाहिए। बोलिए, मुलायम सिंह यादव, बालकृष्ण दोषी, दिलीप महालनोबिस, ये तीनों मरणोपरांत, और बाकी जाकिर हुसैन, एस एम कृष्णा और श्रीनिवास वर्धन, टोटल छह लोग को मिला, जिसमें से तीन को मरणोपरांत मिला। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और सबसे बड़ा पुरस्कार कौन है? अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ा नागरिक सम्मान कौन है, भारत रत्न, उसके बाद कौन, पद्म विभूषण, उसके बाद कौन, पद्म भूषण, और उसके बाद कौन, पद्म श्री। तो याद रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं परीक्षाओं में, ठीक है। आगे आते हैं, इनमें से कौन सा एंटीसेप्टिक के उदाहरण। दोस्तों आजकल जो है ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एनसीईआरटी बेस्ड है ये साइंस का क्वेश्चन, ठीक है। कौन सा एंटीसेप्टिक का उदाहरण है? एंटीसेप्टिक आप समझ रहे हो, चोट वोट लग जाता है, घाव लग, लग जाता है, जिसका हम बाहर में यूज करते हैं उसको एंटीसेप्टिक, और एंटीबायोटिक्स जिसको हम लोग लेते हैं, बहुत सारी बीमारियों को दूर करने के लिए एंटीबायोटिक्स लेते हैं। लेकिन एंटीसेप्टिक जो है ये रोगाणुरोधन है, ये बाहर में जो चोट लग गया या इन्फेक्शन हो गया तो उसमें आपको एंटीसेप्टिक देते हैं। तो कौन है बताइए? <clears throat> क्लोरोएक्सी, अच्छा इसका जो पूरा जो नाम है इसको हटा दो, आपको क्लोरो, क्लोरो एक्सीलिनॉल, तो बताइए कौन है? क्लोरोक्सीलिनॉल, मॉर्फिन, मेथाडोन और इरिथ्रोमाइसिन। इसमें क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा क्लोरोक्सीलिनॉल। ये काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको बात बता देते हैं, याद रखिएगा आपको परीक्षाओं के लिए। आजकल ट्रेंड के अनुसार पढ़ाई करो मेरे भाई, वरना जानकारी रहते हुए भी आउट हो जाओगे, ठीक है। तो एंटीसेप्टिक एग्जांपल्स आपको कुछ बता देते हैं, आपके परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, याद रखिएगा। एक तो हो गया आपका क्लोरेक्सीलिनॉल, याद रख लिया, और एक और है बिथिएनॉल, बिथिएनॉल, फाइक्रोमाइसिन, तो याद रखिएगा, एक है टिंचर आयोडीन, टिंचर आयोडीन। दोस्तों ये जो टिंचर आयोडीन है ना, एक परीक्षा में पूछा कि टिंचर आयोडीन जो है सर ये किसका मिश्रण है, तो याद एक तो आयोडीन रहेगा ही और एक अल्कोहल, तो याद रखिएगा अल्कोहल प्लस आयोडीन का क्या है, मिश्रण है, इसको याद रखिएगा, काफी जो है इंपॉर्टेंट है ये सब आपको परीक्षा के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, ये daroga में आया था, याद रखिएगा। <clears throat> आगे जो है क्वेश्चन है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ कौन से क्रम के हैं, क्रम यानी कौन से क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं, 51, 49, 48, 50। देखो सर, आपको पहले ही बता दिए <clears throat> कि जब तैयारी करो तो उसको सब एंगल से समझने का प्रयास करो, क्योंकि एग्जामिनर का क्या मूड आएगा, सीधे फ्लैट याद करने का प्रयास नहीं करना है मेरे भाई, ठीक है। तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ जो है वो 50 नंबर के हैं, याद रखिएगा 50वें नंबर के भारत के मुख्य न्यायाधीश है, इसको भी याद कर लीजिए। कुछ आर्टिकल्स आपको दे रहे हैं, थोड़ा ध्यानपूर्वक आप उसको आर्टिकल्स को भी आप याद कर लीजिएगा। अनुच्छेद जो 24 है, 124, ये सर्वोच्च न्यायालय के गठन से संबंधित है। सर्वोच्च न्यायालय के गठन, सर्वोच्च न्यायालय के गठन से संबंधित है। डायरेक्ट पूछे जाते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के गठन किस आर्टिकल में, 124। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीशों का पेमेंट, वेतन, वेतन का वर्णन किसमें है, 125। अच्छा, सर्वोच्च न्यायालय के वेतन और भत्ते, न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते कहां से दिए जाते हैं, तो भारत की संचित निधि से दिए जाते हैं, याद रखिएगा। 126 में क्या है दोस्तों, तो सुप्रीम कोर्ट में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश, कार्यकारी एक्टिंग चीफ जस्टिस, ठीक है दोस्तों, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश। कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अभी उपलब्ध नहीं है, तो कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश का गठन का बात किया गया 126 में। और कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश का नियुक्ति कौन करता है दोस्तों, तो राष्ट्रपति करता है, याद रखिएगा। और अनुच्छेद 127 काफी इंपॉर्टेंट है, तदर्थ न्यायाधीश एडहक जस्टिस, तदर्थ न्यायाधीश का वर्णन किस आर्टिकल में है दोस्तों, तो 127, 127। ये कोरम पूरा करने के लिए मान लीजिए कि कुछ इंपॉर्टेंट जो है, इंपॉर्टेंट कुछ डिसीजन देना है और सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश उपलब्ध नहीं है जितना होना चाहिए, तो याद रखिएगा तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, यहां पर तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है वो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश करता है, CJI, chief justice of India.
और किसकी परामर्श से करता है दोस्तों? राष्ट्रपति के परामर्श से करता है। किसको पूरा करने के लिए? गणपूर्ति को पूरा करने के लिए, याद रखिएगा। अच्छा, तदर्थ न्यायाधीश का जो प्रावधान है, प्रोविजन है, हमने किस देश से लिया है दोस्तों? फ्रांस से लिया है, याद रखिएगा। कौन से देश से लिया है? तो फ्रांस। देखिए आपको बता रहे हैं, सभी चीजों को समझते हुए पढ़ने का प्रयास कीजिएगा करंट के साथ भी, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और एक सौ उनतीस सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, अभिलेख न्यायालय है, इसका वर्णन किस आर्टिकल में है? 129 में। अभिलेख न्यायालय कहने का मतलब है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो डिसीजन होते हैं ऑन रिकॉर्ड उसका रखे जाते हैं। अगर कोई भी न्यायालय उस सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के विरोध में जाकर कोई डिसीजन देता है तो न्यायालय का अवमानना माना जाता है दोस्तों। तो याद रखिएगा सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय है और याद रखिएगा 129 में इसका वर्णन है। तो कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आपके सामने है, काफी काफी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। आगे जेनेटिक इंजीनियरिंग में किसका प्रयोग होता है? प्लास्टिड, प्लाज्मिड, माइटोकॉन्ड्रिया, ये राइबोसोम है। दोस्तों इसमें बताइए क्या होगा? इसमें जो आंसर होगा दोस्तों, ये आंसर होगा प्लाज्मिड। प्लाज्मिड आपको पता है सर, जो डीएनए होता है ना, डीएनए, डीएनए मतलब क्या? डीएनए मतलब डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? Deoxy, deoxy ribose, ribose nucleic acid. जो डीएनए की जो आकृति होती है उसके विपरीत, याद रखिएगा, <clears throat> DNA की जो आकृति होती है कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है। अगर पूछे कि प्लाज्मिड, याद रखिएगा ये जीवाणुओं में पाए जाने वाला एक अलग प्रकार का डीएनए है जिसकी आकृति वर्चुअल होती है, यानी कि वर्तुलाकार होती है, गोलाकार होती है, ठीक है। तो इसका प्रयोग हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग में करते हैं, याद रखिएगा ये काफी काफी इंपॉर्टेंट है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में, याद रख लेना मेरे भाई, ठीक है। <clears throat> क्या याद रखिएगा कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में, जेनेटिक इंजीनियरिंग में किसका प्रयोग करते हैं? तो प्लाज्मिड का प्रयोग करते हैं। Very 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 important. जैसे आप देखते हो ना जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, जैसे आप देखते होगे कि <clears throat> एक, जैसे आप कुछ दिन पहले बीटी कॉटन का नाम आपने सुना होगा, बीटी कॉटन, ठीक है। बीटी कॉटन का मतलब क्या हो गया? बीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? बैसिलस, बैसिलस थुरिंजेसिस, ठीक है दोस्तों। देखिए क्या होता है कि पंजाब में <clears throat> कपास पे कीट लग जाते थे, कपास के पेड़ों पर, और पूरा कपास जो है खराब हो जाता था। तो हुआ ये कि हमने क्या किया कि ये बीटी जो है, बीटी यानी बैसिलस थुरिंजेसिस से, याद रखिएगा क्राई वन, क्राई वन जो है नामक एक जीन को निकाल दिया, और ये जो है निकाल कर इस, इस कॉटन के साथ, ये कॉटन उत्पादन तो बहुत करता था, लेकिन ये कीटों से अपने आप को बचा नहीं पाता था। तो बीटी बैसिलस थुरिंजिएंसिस से क्राई वन जीन को निकाल के इस कॉटन के साथ हाइब्रिड करवा दिया गया, यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग कर दिया गया। अब ये जो कॉटन नया तैयार होगा दोस्तों हाइब्रिड, इसमें उत्पादन क्षमता तो होगी ही और साथ ही साथ ये कीटों से भी लड़ जाएगा। This is called genetic engineering. मतलब किसी अन्य पौधा के जीन को किसी दूसरे पौधा में ट्रांसफर कर देना, this is called genetic engineering. तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में किसका प्रयोग होता है? तो प्लाज्मिड का। ये काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। और जेनेटिक इंजीनियरिंग यानी कि <clears throat> इसका एक एग्जाम्पल जो है आपका गोल्डन राइस भी है, काफी इंपॉर्टेंट है गोल्डन राइस, सुनहरा चावल। तो सुनहरा चावल जेनेटिक इंजीनियरिंग का परफेक्ट एग्जाम्पल है। भारत में कुपोषण की समस्या दोस्तों इतना है कि भारत में एक तो ऑलरेडी बहुत गरीबी है और गरीबी कारण यहाँ कुपोषण की समस्या है, <clears throat> उचित न्यूट्रिशन गरीबों को नहीं मिल पाता। तो भारत सरकार ने <clears throat> एक सेकेंड, भारत सरकार ने दोस्तों याद रखिएगा गोल्डन राइस का इजाद किया है। इसमें विटामिन ए जो है भरपूर मात्रा में होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है सर कि इसको धोने से विटामिन बी वन नष्ट हो जाता है। विटामिन बी वन क्या होता है? नष्ट हो जाता है, याद रखिएगा। गोल्डन राइस जेनेटिक इंजीनियरिंग का परफेक्ट उदाहरण ये भी है। और इसमें <clears throat> गोल्डन राइस सुनहरा चावल में कौन से विटामिन ज्यादा होता है? विटामिन ए होता है। और कौन सा धोने पर विटामिन नष्ट हो जाता है? तो विटामिन बी वन नष्ट हो जाता है। इसीलिए मतलब गोल्डन राइस और सुनहरा चावल को बार बार खाने से बेरी बेरी रोग हो जाता है। क्यों दोस्तों? क्योंकि विटामिन बी वन तो उसमें लॉस हो जाता है, विटामिन बी वन का पूर्ति बॉडी कर नहीं पाता, इसलिए बेरी बेरी रोग हो जाता है। तो एग्जाम्पल्स याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन में चलते हैं। कहता है ये आइंस्टीन है सर, ठीक है, थोड़ा सा आज थोड़ा मिसप्रिंट हुए हैं लेकिन अगला पे नहीं होगा। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किस कार्य पर मिला? <clears throat> देखिए अपेक्षिता का सिद्धांत पे, ठीक है, बोस आइंस्टीन संजनन, ठीक है, प्रकाश विद्युत प्रभाव, ये परफेक्ट आंसर है, ये परफेक्ट आंसर है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। आइंस्टीन साहब बहुत विचित्र टाइप के बहुत बेहतरीन वैज्ञानिकों में से एक रहे। इन्होंने सूत्र दिया E बराबर एम सी स्क्वायर। इन्होंने बोला सर कि द्रव्यमान को ऊर्जा में बदला जा सकता है, एनर्जी को, द मास को एनर्जी में बदला जा सकता है। ये सिद्धांत किसने दिया? तो आइंस्टीन साहब ने दिया और इसको bpsc में पूछ दिया। हल्का हल्का क्वेश्चन पूछे जाते हैं बट व्यवहारिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, थोड़ा सा ध्यान देना है, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग आते हैं।
भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रघु किसको कहा जाता है? रघुनाथ मारोलकर, विजय भाटकर, जयंत नीलकर, नंदन नीलकेनी। ये नीलकेनी है, अब बताओ कौन होगा इसमें? देखिए इसका आंसर होगा विजय भाटकर। सर ये जो नंदन नीलकेनी साहब हैं, इनको भारत का आधार मैन कहा जाता है, यानी कि आधार कार्ड के जनक थे नंदन नीलकेनी, याद रखिएगा। अगर पूछे कि भारत में सुपर सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है, विजय भाटकर, याद रख लेना है दोस्त। से कौन सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो कहता है कि फैदोमीटर समुद्र की गहराई, हाइग्रोमीटर आर्द्रता, अल्टीमीटर विमानों की ऊंचाई, विमानों की ऊंचाई। तो यहां पर क्या होगा, कौन इसमें सुमेलित नहीं है? तो याद रखिएगा फैदोमीटर समुद्र की गहराई, हाइग्रोमीटर आर्द्रता, अल्टीमीटर विमानों की ऊंचाई, सभी इसमें सही है, याद रखिएगा इसमें कोई गलत है नहीं सर, सभी सही है। पचास कर देते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन में आते हैं दोस्तों। <clears throat> देखिए <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि रेडियो एक्टिविटी का मात्रक क्या है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा कि रेडियो एक्टिविटी का मात्रक क्या है, तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। क्यूरी है दोस्तों, ये बैकुरल है ये, और रदरफोर्ड, इसमें से को-, अ, सभी क्या होगा इसका आंसर? देखिए ये भी आपका एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा सभी। रेडियो एक्टिविटी का मात्रक है सभी, क-, क्यूरी, बैकुरल और रदरफोर्ड, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन में हम लोग आते हैं। पिछड़ा जाति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जगजीवन राम, <clears throat> काका साहब कालेलकर, बी-, बीपी मंडल है ये, बीपी मंडल, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल <clears throat> और बी आर अंबेडकर, हमारे भीमराव अंबेडकर साहब। क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा काका साहब कालेलकर। और पिछड़ा जाति आयोग का प्रथम अध्यक्ष बने। और प-, देखिए एक चीज आप याद रखिएगा, दो पिछड़ा वर्ग आयोग बने हैं, आपको परीक्षाओं को बता देते हैं आपको ध्यानपूर्वक। पहला, पहला पिछड़ा जाति के, पहला पिछड़ा जाति आयोग जो बना था दोस्तों 1953 में, और अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष थे यही काका साहब कालेलकर। और दूसरा जो बना, याद रखिएगा मंडल आयोग, याद रखिएगा मंडल आयोग बना 1978 में, ठीक है, और इसके अध्यक्ष थे बीपी मंडल। और बीपी मंडल साहब का फुल फॉर्म पूछ देता है कि बीपी मंडल साहब का फुल फॉर्म क्या होता है, तो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। दोस्तों एक बात याद रखिएगा, <clears throat> दो बने, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट कौन है ये दोनों याद रखिएगा, दूसरा को भी। और मंडल आयोग जब बना बीपी मंडल, तो याद रखिएगा मंडल आयोग जो है अपना रिपोर्ट दिया 1980 में। मोरारजी भाई की सरकार ने इसका गठन किया। जब मोरारजी भाई देसाई जो हमारे प्रधानमंत्री बने, उन्होंने मंडल आयोग को ओबीसी को आरक्षण देने के लिए 78 में से गठन किया और 80 में उनकी सरकार गिर गई और 80 में उन्होंने रिपोर्ट दिया। और याद रखिएगा मंडल आयोग के रिपोर्ट को 1990 में लागू किया गया। उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे बीपी सिंह। दोस्तों ये काफी काफी इंपॉर्टेंट है कि मंडल आयोग के रिपोर्ट को किस प्रधानमंत्री ने लागू किया। नब्बे इंदिरा गांधी की सरकार ने हाथ जोड़ लिया, बोला कि भैया हम बीपी मंडल आयोग के मंडल आयोग के रिपोर्ट को लागू नहीं करेंगे, हम 27% आरक्षण नहीं देंगे, हम देश में आरक्षण के नाम पर बंटवारा नहीं करेंगे। इंदिरा गांधी मर गई, राजीव गांधी आए, उन्होंने भी हाथ जोड़ लिया कि नहीं हम, हम दे सकते हैं। लेकिन बीपी मंडल के रिपोर्ट को यानी मंडल आयोग के रिपोर्ट को प्रधानमंत्री बीपी सिंह ने 1990 में क्या कर दिया, लागू कर दिया गया। और भारतीय राजनीति में लालू प्रसाद यादव होट मंडल लागू करो, होट मंडल लागू करो कर करके मंडल आयोग को लागू करवा दिया गया। और भारतीय राजनीति, बिहार की राजनीति में मुख्यमंत्री का ताज लालू प्रसाद यादव जी को मिला। और उन्हीं के प्रयास से, बहुत लोग का प्रयास था, रामविलास पासवान जी का भी प्रयास था, लालू जी का भी, मुलायम सिंह यादव जी का भी, नीतीश कुमार जी जो हमारे <clears throat> माननीय मुख्यमंत्री हैं, तो इन लोगों के प्रयास से आपका क्या हुआ, मंडल आयोग का रिपोर्ट लागू हुआ, जिसमें लालू जी का काफी आप कह सकते हो योगदान। और मंडल आयोग के रिपोर्ट लागू होने से बिहार का ताज बिहार सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जी को मिला और बिहार के सीएम बने वो दोस्तों। तो याद रखिएगा। और इस मंडल आयोग की रिपोर्ट में 27% जो है आपका सरकारी नौकरियों में ओबीसी को क्या मिला, आरक्षण मिला। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो याद रखिएगा 27% जो आरक्षण जो ओबीसी को मिला, किसके रिपोर्ट में मिला, मंडल आयोग। और ये बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जो रहे सर, ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे, इस चीज को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। आगे मिलते हैं।
भारत के गणतंत्र दिवस 2023 के परेड में मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया था? Abdullah Fattah al Sisi, Walter Hall, Boris Johnson नहीं है, बोरिस जॉनसन। याद रखिएगा, बोरिस जॉनसन। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि मिस्र के इसमें बताइए कौन होगा, इसका आंसर जो होगा ये होगा अब्दुल्ला फतेह अल सीसी। ये मिस्र के राष्ट्रपति रहे, ठीक है। कहां के राष्ट्रपति रहे? तो याद रखिएगा मिस्र के राष्ट्रपति रहे। तो ये काफी काफी इंपॉर्टेंट है, इस चीज को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन में आते हैं हम लोग। कहता है कि हाल ही में क्वाड देशों का युद्धाभ्यास मालाबार है सर, थोड़ा सा आज मिसप्रिंट हुआ है, अगला बार से आपका मिसप्रिंट नहीं होगा, याद रखिएगा। कहता है कि हाल ही में क्वाड देशों का युद्धाभ्यास मालाबार 2022 का आयोजन कहां हुआ? तो याद रखिएगा कहां हुआ, तो जापान की राजधानी टोक्यो में हुआ। क्वाड मतलब समझते हो ना सर, चार देश इसमें शामिल हैं। क्वाड में चार देश शामिल हैं, कौन कौन है? तो याद रखिएगा भारत, दूसरा है जापान, तीसरा है ऑस्ट्रेलिया और चौथा है याद रखिएगा अमेरिका। अमेरिका, ठीक है। और इन क्वाड देशों का मालाबार नामक जो युद्धाभ्यास हुआ जापान में हुआ। अब आपसे पूछ सकता है सर कि क्वाड का स्थापना कब हुआ था? तो 2007 में हुआ था, जब जापान के पूर्व प्रधानमंत्री जो थे शिंजो अबे साहब, उन्होंने इस चार देशों को मिलाकर एक क्वाड बनाने की संकल्पना दिया था, बन भी गया, लेकिन चीन के दबाव में आकर ऑस्ट्रेलिया ने अपने को अलग कर लिया, तो क्वाड देश, क्वाड जो ये संगठन था फिर खत्म हो गया। फिर 2017 में शिंजो आबे के प्रयास से फिर से क्वाड का क्या हुआ, पुनर्गठन हुआ। तो क्वाड का स्थापना हुआ 2007 में और 2017 में फिर से क्या किया गया, पुनर्गठन किया गया, ऑस्ट्रेलिया आ गया, क्योंकि चाइना सर आप समझते हो ना, चाइनीज देश और चाइनीज सामान का कोई भरोसा नहीं है, याद रखिएगा ये चीज को। तो ये चीज चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा बात याद रख लेना बॉस कि शिंजो अबे जो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री है और जापान का सबसे लंबा समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री का नाम क्या है, शिंजो अबे। तो इस तरीके से दोस्तों आज जो है हम हम लोग 25 mcq का discussion किए और कल से रेगुलर आपके पास mcq सीरीज हम लाने के प्रयास करेंगे और उसके साथ स्टैटिक फैक्ट को समझने का प्रयास करेंगे। दोस्तों अगर हमारा प्रयास बढ़िया लग रहा हो तो हमें भी लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, हमें भी आगे बढ़ाइए, अपना ध्यान रखिए। सब खैर, स्लीप वेल, टेक केयर।